जैपुर वासियों के हार्ट को हेल्थी बनाए रखने के लिए सीके बिर्ला हॉस्पिटल और डिकेथलोन के सयुटित तत्वावधान में 22 सितंबर को दस के रन, रन फोर हार्ट दोड का आयूजन किया जा रहा है इस आयूजन का उद्देशिय स्वस्तहरदय के प्रती जागरुकता बढ़ाना और फिटनस के महत्व को उजागर करना है सीके बिर्ला हॉस्पिटल के वाइस प्रेसिडेंट और यूनिट हेड अनुभव सुखवानी ने बताया कि ये दोड तीन श्रेणियों में तीन किलोमीटर, पांच किलोमीटर और दस किलोमीटर में आयूजित की जाएगी पाकि सभी आयूवर्ग के प्रतिभागी अपनी शमता के अनुसार भाग ले सके दोड की शिर्वात सीके बिडला हॉस्पिटल से होगी जो महरानी फॉर्म से होते हुए शिप्रापत और वहां से एक निजी स्कूल से के पास होते हुए रिद्धी सिद्धी चरहा होकर वापस सीके बिडला हॉस्पिटल पर समाप्त होगी इस दोड में शहर के स्वास्ते के प्रती जागरुक नागरिकों के साथ विबिन संगचनों और संस्थानों के लोग भी भाग लेंगे आयूजन के दोरान प्रती भागियों को जुंबर डांस जैसे अक्टिविटीज भी कराई जाएंगी दोड में हर श्रेणी में प्रताम, द्वितिय और तृतीय स्थान आने वाले धावकों को पुरस्कृत किया जाएगा सीनियर कार्डियक सर्जन डॉक्टर आलूक माथुर और सीनियर इंटर्वेंशनल कार्डियोलोजिस्ट डॉक्टर सजीब रॉय और डॉक्टर अमिद गुप्ता ने बताय कि रॉनिंग हार्ट को स्वस्त बनाये रखने के लिए सबसे अच्छी एक्सराइज में से एक है रॉनिंग के दौरान हम आमजन को रॉनिंग के फाइवे और हार्ट को हेल्धी रखने के टिप्स भी देंगे सब्सक्राइब करेंगे साड़े पाइबचे से और अभी तक हमारे करीब करीब साथ सो रेजिस्टरेशन हो चुके हैं जिसमें जो रेशो है करेंगे मेल फीमेल का वो 70-30 है संतर प्रतीशत इसमें रिजिस्टर करने वाले पूरुष है और 30 पर सुन महिला है हमारी एक्सपेक्टेशन है कि कम से कम हजार लोग प्रिस्टर करेंगे समें हाजार लोग मारसा दौरेंगे सब्सक्राइब करेंगे जिसमें लोग इवेंट से पहले फोड़ा एक पॉक देंगे जिसमें एल्डॉफ होगी और प्रिफिलर डाइट पर दौर रॉनर्स उसके बाद जुमा सेशन होगा एज वाम-प सेशन और फिर हमारी रन साट होगी रन के बाद हमारे पार प्रस फि प्रिफिट करेंगे और उनको थोगा सा मार्क देशन देने की यह है और जो स्पेशलिस्क्राइब का मानना ये है कि एक्सरसाइज जीवन में सबसे मैठोपून है आज के जो आधनिक जमाने में एक्सरसाइज बहुत कम होती जारी है सब चीजे बोबाईल और सारी हमारे दाइजेशन सिस्टम को हमारे मान सिक संतुलन को सबको फायदा होता है और हर दिन कम से कम 30 मिनट हमें एक मोडरेट लेवल की प्रिस्क वाउक जैसी एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए और अगर हम ज्यादा कर सकते हैं तो कम से कम 15 मिनट का एक जॉगिंग सेशन और अपनी फिजिकल ट्रेनिंग के अकोर्डी हम उसको बढ़ा सकते हैं